मित्रों जय माता दी। आप देख रहे हैं धर्म शिक्षा। मित्रों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं प्रॉपर्टी खरीदने के लिए अप्रैल 2024 में कौन कौन से दिन शुभ रहने वाले हैं, किन किन शुभ दिनों में, तिथियों में और मुहूर्तों में आप अपने प्रॉपर्टी को खरीद सकते हैं। प्रॉपर्टी आपका किसी प्रकार का हो सकता है, किसी की खेती योग्य ज़मीन हो सकती है, किसी का घर बनाने के लिए ज़मीन हो सकता है, किसी का बना बनाया मकान हो सकता है, किसी का फ्लैट हो सकता है, कोई दुकान खरीद सकता है। जिस प्रकार की भी प्रॉपर्टी हो उसमें किसी की भी, चाहे वो कितना भी अमीर हो कितना भी गरीब हो, उसके जीवन की काफ़ी गाढ़ी कमाई और बहुत लंबे समय की कमाई लगती है बल्कि। और ज़्यादातर लोग तो प्रॉपर्टी लोन लेकर ही खरीदते हैं। और जब भी प्रॉपर्टी खरीदते हैं उनके मन में एक ही बात चलते रहती है कि इस प्रॉपर्टी का उपभोग मैं भरपूर कर पाऊँ और मेरे बेटे पोते और उनके बेटे पोते भी इस प्रॉपर्टी का उपभोग भरपूर रूप से करें। तो जब इतनी अच्छी कामना है आपकी तो अच्छे मुहूर्त का चयन होना ही चाहिए प्रॉपर्टी खरीदने के लिए, ताकि बाद में कुछ मानसिक अशांति नहीं हो। क्योंकि प्रॉपर्टी में कुछ दिक्कत निकल जाती है ना बाद में, तो कोई भी इंसान हो, चाहे कितना भी बुरा इंसान हो, उनके मन में बहुत ज़्यादा अशांति होती है और जीवन बहुत ही कठिन लगने लगता है। तो ऐसे में अच्छे मुहूर्त का चयन करना चाहिए और लफड़ों से बचना चाहिए। प्रॉपर्टी देख के ही खरीदनी चाहिए अच्छे से। तो प्रॉपर्टी खरीदने का मुहूर्त जो कि अप्रैल 2024 के लिए मैं आपको बताना आरंभ करूं, उससे पहले आइए जान लेते हैं किन किन परिस्थितियों में तो प्रॉपर्टी नहीं खरीदनी चाहिए। तो शनिवार और मंगलवार को प्रॉपर्टी नहीं खरीदा जाना चाहिए, वार में दोनों वार वर्जित है। राहु काल में प्रॉपर्टी नहीं खरीदना चाहिए। राहु काल हर रोज ही आता है कुछ समय के लिए। राहु काल की जानकारी आपको एक दिन पहले ही पंचांग के वीडियो में हमारे चैनल पर मिल जाता है, वहाँ जान सकते हैं राहु काल कल कितने बजे है। तो उस समय रजिस्ट्रेशन नहीं कराएं। बयाना देखिए, बयाना आप कभी भी दे सकते हैं। बयाना देने से आप उस प्रॉपर्टी के मालिक नहीं बनते, लेकिन जब आप रजिस्ट्री करा लेते हैं ना, रजिस्ट्री करते हैं ना, या फाइनल जो लिखा पढ़ी हो जाता है, तो उसके बाद उस प्रॉपर्टी के आप मालिक हो जाते हैं। तो मालिक ही अच्छे मुहूर्त में बनना चाहिए। बयाना अच्छे मुहूर्त दिखवा के देते हैं, अच्छी बात है, लेकिन रजिस्ट्री तो होना ही चाहिए अच्छे मुहूर्त में। राहु काल में नहीं करिए, बचिए इससे। तीसरा भद्रा, भद्रा में भी प्रॉपर्टी नहीं खरीदना चाहिए। भद्रा जैसा कि आप जानते हैं समय समय पर वृष्टि करनी यानी कि भद्रा आते रहता है, इसकी जानकारी भी आपको पंचांग के वीडियो में मैं देता ही रहता हूँ। तो भद्रा में भी प्रॉपर्टी खरीदने से बचना चाहिए, ऐसी प्रॉपर्टी बाद में लफड़े देते हैं। चौथा, जब आपकी राशि से चंद्रमा चौथे, आठवें या बारहवें भाव में हो तो भी आपको प्रॉपर्टी खरीदने से बचना चाहिए। जो भी उस प्रॉपर्टी के मालिक हैं जिनके नाम से रजिस्ट्री होना है, उनकी राशि से अगर दो लोग की प्रॉपर्टी है, दो लोग का ज्वाइंट प्रॉपर्टी है, तो ऐसे में दोनों लोगों की राशि देखनी चाहिए हमें। दोनों लोगों की राशि से चौथे, आठवें या बारहवें नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखना चाहिए।
इसके अलावा पंचक जब से जब तक चले तब तक भी आपको प्रॉपर्टी नहीं खरीदना चाहिए। पंचक आइए लगे हाथों जान लेते हैं अप्रैल 2024 में कब से कब तक रहने वाला है। तो पंचक आरंभ होगा गुरुवार 4 अप्रैल 2024 को रात्रि के तीन बजकर बाईस मिनट से और इसकी समाप्ति मंगलवार 9 अप्रैल 2024 को सुबह के आठ बजकर आठ मिनट पर होने वाली है। तो पंचक में भी खरीदने से बचना चाहिए आपको। अब शुभ मुहूर्तों की चर्चा कर लेते हैं। अप्रैल 2024 में कुल चार लंबे लंबे मुहूर्त बन रहे हैं जिनमें आप प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। अगर आपको ये चारों मुहूर्त सूट ना करें, आप व्यक्तिगत तौर पर प्रॉपर्टी मुहूर्त जानना चाहते हैं, अपनी राशि के अनुसार, दो लोगों के साथ खरीद रहे हैं या एक लोग खरीद रहे हैं, अपनी राशि के अनुसार चंद्रमा की स्थिति को देखते हुए प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं, अपनी सुविधा के अनुसार प्रॉपर्टी मुहूर्त दिखवाना चाहते हैं इस माह में किसी अन्य माह में, तो घबराने की कोई बात नहीं है। आपको इस व्हाट्सएप नंबर पे इसकी जानकारी मिलती है। यहाँ पे व्हाट्सएप करना है, कॉल नहीं करना है। व्हाट्सएप पे लिखना है प्रॉपर्टी मुहूर्त, बस इतना ही लिखना है। हमारी तरफ से आपको एक मैसेज आ जाता है, उसमें जानकारी आपको दी जाती है कि किन किन चीज़ों को आपको बताना है ताकि आपको प्रॉपर्टी मुहूर्त बताया जा सके। और दक्षिणा राशि इसके लिए दो सौ इक्यावन रुपये की ही है सिर्फ, वो भी कैसे जमा करनी है उसका भी डिटेल वहीं पे आपको व्हाट्सएप पे मिल जाएगा। तो वहाँ पे आप व्यक्तिगत तौर पे अपने लिए व्यक्तिगत तौर पे मुहूर्त निकलवा सकते हैं। आइए अब मुहूर्तों की चर्चा कर लेते हैं। पहला मुहूर्त बनेगा शुक्रवार 12 अप्रैल 2024 को। इस दिन तिथि क्रमशः चतुर्थी और पंचमी रहने वाली है। नक्षत्र क्रमशः रोहिणी और मृगशिरा रहने वाला है। शुभ मुहूर्त का अनुमान होगा शाम के चार बजकर उनचास मिनट से अहोरात्रि तक, अर्थात चार बजकर उनचास मिनट के बाद आप प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। इससे पहले खरीदने से आपको बचना चाहिए। तो यहाँ पे कुछ लोगों का प्रश्न आएगा कि तब तक तो प्रॉपर्टी रजिस्ट्रेशन का ऑफिस बंद ही हो जाएगा, तो हम कैसे करा पाएंगे। तो हमेशा ही हर जगह ऐसा नहीं होता है, कुछ जगह लोग पावर अटॉर्नी या अलग-अलग तरह से भी प्रॉपर्टी को लिखवाते हैं जो कि कभी भी संभव है। तो ऐसे में वो लोग इसमें रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। दूसरा शुभ मुहूर्त बनेगा गुरुवार 18 अप्रैल 2024 को। इस दिन तिथि क्रमशः दसवीं और एकादशी रहने वाली है। नक्षत्र अश्लेषा और मघा रहेगा क्रमशः। शुभ मुहूर्त इस दिन सूर्योदय से लेकर अहोरात्रि तक रहने वाला है। यहाँ पे आपको दो चीज़ों का ध्यान रखना आवश्यक है। एक तो राहु काल आएगा पूरे दिन में, उसका ध्यान रखना आवश्यक है। दूसरा, अपनी राशि से चंद्रमा चौथे, आठवें या बारहवें ना हो जाए, ये ध्यान रखना जरूर आवश्यक है। तीसरा शुभ मुहूर्त बनेगा गुरुवार 25 अप्रैल 2024 को। इस दिन तिथि क्रमशः प्रतिपदा और द्वितीया रहने वाली है। नक्षत्र क्रमशः विशाखा और अनुराधा रहने वाला है। शुभ मुहूर्त का निर्माण होगा सूर्योदय से लेकर अहोरात्रि तक। यहाँ भी आपको दो चीजों का ध्यान रखना आवश्यक है। पहला, राशि से चंद्रमा की स्थिति का ध्यान। दूसरा, राहु काल का ध्यान। राहु काल की जानकारी जैसा कि मैंने आपको बताया एक दिन पहले ही पंचांग के वीडियो में मैं आपको बता ही देता हूँ, वो समय को अवॉइड करना चाहिए रजिस्ट्रेशन कराने के लिए। चौथा जो शुभ मुहूर्त बनेगा वो बनेगा शुक्रवार 26 अप्रैल 2024 को। इस दिन तिथि क्रमशः द्वितीया और तृतीया रहने वाली है। नक्षत्र क्रमशः अनुराधा और ज्येष्ठा रहने वाला है। शुभ मुहूर्त का निर्माण होगा सूर्योदय से लेकर शाम के छह बजकर सत्ताईस मिनट तक, अर्थात जब से जब तक आपके यहाँ शोरूम खुला रहे रजिस्ट्री करा सकते हैं आप। दोनों चीज़ों का ध्यान यहाँ भी रख लीजिए, एक तो राहु काल का ध्यान, दूसरा चंद्रमा से अपनी राशि की स्थिति का ध्यान।
तो मुझे उम्मीद है अब आप एक अच्छे मुहूर्त में ही अपनी प्रॉपर्टी को खरीदेंगे, जिसका लाभ आपको अनंत काल तक मिलता रहेगा। इसी शुभकामना के साथ चलिए मिलते हैं किसी अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो में। तब तक देखते रहिए धर्म शिक्षा। जय माता दी।